ये है मेरी ममा सारा सिस्टम ही उल्टा पुल्टा है इनका ठंड उनको लगती है और ब्लांकेट ओड़कर मुझे सोना पड़ता है भूख उन्हें लगती है और खाना मुझे खाना पड़ता है ओफिस की इंपोर्टन मीटिंग चल रहे होती है मगर सारा फोकस सिर्फ मुझ पर मैं जरा सा रोने क्या लगू ममा तोड़ कर मुझे चुपकर आने आ जाती है और अगर कभी मुझे जरा सा बुखार हो जाए बाप रे सारा घर सर पर उठा लेती है कभी कभी तो डॉक्टर से ही लड़ जाती है उफ मेरी ममा कभी कभी खेलता हुआ मैं मस्टेबल के नीचे चला जाता हूँ मगर ममा पकड़ कर फिर से जिल में डाल देती है मेरा तो कोई कंट्रोल ही ले है मेरे लाइफ पर उठने से लेकर सोने तक नाने से लेकर खाने तक सब ममा के हिसाप से करो देखना जब मैं बड़ा हो जाऊंगा ना सब कुछ अपने हिसाप से करोंगा अपनी सारी विश्च पूरी करोंगा वैसे कभी कभी सोचता हूँ ममा की भी तो कोई विश होगी ना पता ने वो उने पूरा कप करती हूँगी क्योंकि सारा टाइम तो मेरे पिछे लगे रहती है आशार नहीं होता यार इन ममा लोगों की लाइफ और एक मज़ी की बात बताऊं जैसे जैसे मैं बड़ा होता जाऊंगा ये सब भूलता जाऊंगा फिर हो सकता है एक दिन मुझे लगे कि आखिर ममा ने मेरे लिए किया ही क्या है लेकिन आप प्लीज कभी ऐसा मत सूचना अपने ममा की हर विश्पूरी करने में उनके हेल्प करना आप न बस उने ये याद दिलाते रहना कि आपके बाहर भी उनकी एक दुनिया है I wish मेरी और आप सब की ममा ना सारा घरेका विश्पूरी अवेरी हैपी मदर्स देए